नमस्कार, हफ्ते की बात के इस एपिसोड में आपका फिर से स्वागत है। 15 अगस्त को प्रधानमंत्री ने एज यूजुअल भाषण दिया और भाषण में कई बातें की, रोजगार की, एजुकेशन की, भारत के इमेज बदलने की बात की। पर अगर आंकड़ों को देखा जाए तो वो बिल्कुल इसके विपरीत हैं। इन्हीं सब मुद्दों पर चर्चा करने के लिए उर्मिलेश एक बार फिर हमारे साथ मौजूद हैं। उर्मिलेश, NewsClick में आपका फिर से स्वागत है। इससे पहले कि हम प्रधानमंत्री के भाषण की बात करें, एक जो और महत्वपूर्ण मुद्दा हमारे सामने आज है वो है केरल का। केरल में बाढ़ की स्थिति है, प्रधानमंत्री जायज़ा ले रहे हैं और जब बीस हज़ार करोड़ के आसपास का नुकसान वहाँ पे हुआ है तो जो अनुदान दिया गया है, जो कॉम्पनसेशन दिया गया है, सेंट्रल की तरफ से फंड दिया गया है, वो पहले तो सौ करोड़ था, अब वो शायद पाँच सौ करोड़ हो गया है। तो ये दर्शाता है कि जो सरकार की प्राथमिकताएं हैं वो कितनी अलग हैं, क्योंकि आप अगर पंद्रह अगस्त की स्पीच भी देखें तो बात तो बहुत की गई है, पर प्राथमिकताएं तो कुछ और ही बोल रही हैं।
देखिए, मैं समझता हूँ कि केरल में जो प्रलयंकारी बाढ़ इसे कहेंगे जिस तरह की है, उससे आम आदमी जो केरल से बहुत दूर बैठा है, चाहे वो दुनिया के किसी भी कोने में हो, भारतीय है, भारतीय नहीं भी है, वो भी जो विजुअल्स आ रहे हैं टेलीविज़न पे उसको देखकर आहत हो रहा है, उसका मन खिन्न हो रहा है, उसको लगता है कि ये मनुष्यता के साथ कितनी बड़ी आपदा मनुष्यता पर है। मैं आपको बताऊं, मैं हाल में लौटा हूं बाहर से, दिल्ली से बाहर था, वहाँ भी लोग केरल की बाढ़ को लेकर परेशान और बहुत ही क्षुब्ध और दुखी थे। आप सौ करोड़ पहले कहते हैं, फिर आज जायजा लेने के बाद, जबकि स्वयं आपने अपनी आंखों से वहाँ की ट्रेजेडी को, वहाँ के डिसास्टर को देखा है, 500 करोड़ कह रहे हैं, लेकिन क्या प्रायोरिटीज आपकी हैं? आपको कैसे आपके दिल और दिमाग पर वहाँ के लोगों की सफरिंग का कोई असर क्यों नहीं पड़ता? आप अर्ध कुंभ के नाम पर हज़ार डेढ़ हज़ार करोड़ का बजट एलोकेट करते हैं, सुना है और बढ़ाए जाने की बात चल रही है। आप स्टैचू बत्तीस सौ करोड़, अड़तीस सौ करोड़, देखिए स्टैचू आप बनाइए, हम हम नहीं कह रहे हैं, इसके पहले की सरकारें भी स्टैचू बनाती हैं।
स्टैचूज बनाने के लिए।
हालांकि हमारे पुराने संत कहा गए मध्यकाल में ही कि पत्थर पर मूर्तियां रख लगाने से कुछ नहीं होता है, है राम तो हर जगह है, भगवान तो महापुरुष तो आपके दिल और दिमाग में है। आपके महापुरुष अगर आप उनसे इंस्पायर होना चाहते हैं तो उनके वैल्यूज़ को आप आगे बढ़ाइए, न कि उनका एक बुत खड़ा कर दीजिए। लेकिन बहरहाल आप कीजिए।
लेकिन बत्तीस सौ, अड़तीस सौ करोड़ की मूर्तियां लगा रहे हैं, चीन से मूर्तियां मंगा रहे हैं, कहीं दुनिया के दूसरे कोने से मंगा रहे हैं, और जहां लोग मर रहे हैं, जहां लोग बेहाल हैं, आप 500 करोड़ की सहायता दे रहे हैं। और दूसरी बात कि हेलीकॉप्टर्स की कमी है वहाँ, वहाँ के चीफ मिनिस्टर ने कहा है, वहाँ की पूरी राज्य मशीनरी लगी हुई है, वहाँ पे नेवी के लोग लगे हुए हैं, जो जितना बना है लोगों से वो कर रहे हैं, लेकिन आप आप इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं दे रहे हैं, आप सपोर्टिंग जो मशीनरी होनी चाहिए, जो टेक्निकल सपोर्ट होना चाहिए, वो मुहैया नहीं करा रहे हैं। मुझे लगता है ये अच्छी बात नहीं है।
पंद्रह अगस्त के भाषण में जबकि केरल उस दौर से गुजर रहा था, उसके बारे में आप चर्चा भी नहीं कर
चर्चा भी नहीं करते हैं 15 अगस्त को। और देखिए, मुद्दे तो इतने सारे गिनाए 15 अगस्त को, अगर 15 अगस्त की बात आप पूछें, अब वो कहते हैं कि हम भारत की इमेज बदलना चाहते हैं। क्या इमेज बदलना चाहते हैं? क्या जो भारत 1947 के बाद एक आधुनिक राष्ट्र राज्य के रूप में एक सभ्य लोकतांत्रिक राष्ट्र बनने की प्रक्रिया शुरू हुई थी, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि 1947 से 2014 के बीच में सब कुछ अचीव कर लिया गया था और भारत बहुत महान लोकतांत्रिक गणराज्य बन गया था, बिल्कुल मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ, लेकिन एटलीस्ट एक प्रक्रिया शुरू थी, कोशिश हो रही थी, कभी अच्छा होता था, कभी बुरा होता था, लोग आलोचना करते थे, करेक्शन करते थे, लेकिन 2014 के बाद तो ऐसा लगता है कि पूरे समाज को जो कुछ हमने थोड़ा बहुत हासिल किया था उसको बिल्कुल बर्बर, असभ्य, अलोकतांत्रिक एक एक राज्य के हवाले जैसे लगता है पूरी सभ्यता को किया जा रहा है। अभी कल की बात है, मोतिहारी में जब यहाँ पर आ, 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 हो रहा था, वाजपेयी जी का पार्थिव शरीर आ, रखा गया था, उसके ठीक सामने अग्निवेश को पीटा गया और BJP के लोगों द्वारा पीटा गया, बिल्कुल सामने। वो श्रद्धांजलि व्यक्त करने गए थे बेचारे। पाकुड़ में उनको जुलाई महीने में पीटा गया था इन्हीं के लोगों द्वारा। अब मोतिहारी में सेंट्रल यूनिवर्सिटी में पढ़ाने वाला एक असिस्टेंट प्रोफेसर जो जेएनयू का रिसर्च स्कॉलर रहा है, उसको सिर्फ इसलिए इसलिए पीटा गया कि उसने कुछ कमेंट ऐसे किए थे जिससे कुछ लोग असहमत थे सोशल मीडिया पर। अब ये तो हॉरिबल सिचुएशन है।
और ये यही इमेज बनाने की कोशिश है जहाँ पे जो लिंच मॉब्स हैं वो रोज लोगों को गाय के नाम पे मार रही है, कभी चाइल्ड लिफ्टर्स के नाम पे मार रही है, और इंटरनेशनल मीडिया उसे लगातार कवर कर रहा है, जबकि भारत का मीडिया शांत है उस पर।
तो आप यही इमेज बना रहे हैं क्या? वही मैं कहता हूं कि आप भारत के मीडिया में तो ऐसा लगता है कि रोज़ भजन मंडली शुरू होती है शाम को, लेकिन पूरी दुनिया के मीडिया में ये सवाल उठ रहा है, लोग यूनिवर्सिटीज में चर्चा करते हैं, आप कहीं भी विदेश में जाइए तो, कि कैसा भारत हो रहा है, क्यों ऐसा हो रहा है। तो हमारा कहना है कि आप कहते हैं कि हम इमेज बदल रहे हैं, तो क्या भारत की एक बार्बरिक इमेज, एक बर्बर छवि आप उकेरना चाहते हैं पूरी दुनिया के नक्शे पर? मुझे लगता है कि ये हॉरिबल सिचुएशन है जिस तरह की स्थितियाँ भारत में पैदा हो रही हैं। दूसरी बात, उन्होंने अपने भाषण में कहा 15 अगस्त को कि मैं इस बात के लिए अधीर हूं कि भारत चौथी औद्योगिक क्रांति का नेतृत्व करे।
अरे आप सुई से लेकर मोबाइल तक तो अपने से पैदा नहीं कर रहे हैं। आप दुनिया भर की कंपनियों को बुला रहे हैं, लेकिन इन्वेस्टमेंट जो आ रहा है उसमें ठीक है जितना भी आ रहा है, लेकिन आप हमें ये बताइए कि रोज़गार कितना मिल रहा है, राजस्व कितना मिल रहा है भारत की आ, हमारी भा, भारत की सरकार को, उसमें कितने फ़ायदे हैं, आप कितना रोज़गार लोगों को दे रहे हैं, आप कितना अपनी ओर से निवेश कर रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर में जो हालात हैं लोगों को कॉन्ट आप पहले प्राइवेट सेक्टर में केवल कॉन्ट्रैक्चुअल लोगों को रखे जाते थे, इस वक्त भारत सरकार अपने अधिकारियों कर्मचारियों को कॉन्ट्रैक्ट पर रख रही है। पेंशन खत्म किया गया था वाजपेयी की सरकार में, वाजपेयी जी जब प्रधानमंत्री जी थे, अभी उनका निधन हुआ है, मैं श्रद्धांजलि उनको अर्पित करता हूं, लेकिन उन्हीं की सरकार ने पेंशन योजना का व्यापक तौर पे सत्यानाश किया। और आज की तारीख में आपको आश्चर्य होगा कि कारपोरेशंस में, गवर्नमेंट की डायरेक्ट जॉब्स में कॉन्ट्रैक्चुअल अपॉइंटमेंट्स हो रहे हैं और बड़े पैमाने पर हो रहे हैं। तो मुझे लगता है कि आप कह रहे हैं कि हम अधीर हैं, औद्योगिक क्रांति ऐसे की जाती है,
और वो ये जो इस, इस क्रांति की बात कर रहे हैं, इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन की बात कर रहे हैं, अगर प्रोडक्शंस को देखा जाए तो जीएसटी डिमोनेटाइजेशन के कारण जो मीडियम स्केल इंडस्ट्रीज़ हैं, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ हैं, वो ऑलमोस्ट ठप हो गई हैं और एम्प्लॉयमेंट पे बहुत बुरा असर इसका पड़ा है।
बुरी तरह गिरा है।
अगर पिछली रिपोर्ट्स को देखा जाए तो जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है उसमें मेजर क्राइसिस है, इसके बारे में कोई चर्चा ही नहीं हो रही है।
वही नोटबंदी और जीएसटी अगर दोनों को देखा जाए, सबसे पहले अगर नोटबंदी को हम लें, नोटबंदी ने बिल्कुल आपने सही कहा, जो स्थानीय स्तर पर छोटे उपक्रम थे, छोटे मझोले जो कारोबार थे, उनका सत्यानाश हुआ। एक एक कारोबार में अगर 15 से लेकर के 150 लोग लगे हुए थे, उनमें 70% लोग बेरोजगार कर दिए गए और गांव में भेज दिए गए। गांव में तबाही मची हुई है। अब हो ये रहा है कि जो मुझे ऐसा लगता है कि बड़े स्तर पर जिस तरह से कांवड़ निकालने की बात की जा रही है, बड़े स्तर पर जिस तरह से लोगों को गौरक्षक बनाया जा रहा है, उन्हीं बेरोज़गार लोगों के बीच से, चूँकि उनको इनको इनको ये लगता है कि व्यवस्था से गहरा असंतोष अगर पैदा होगा तो लोग खड़े होंगे इस व्यवस्था को बदलने के लिए, लोग सवाल उठाएंगे, तो एक व्यापक स्तर पर लोगों के बीच में लुम्पेनाइजेशन, लंपटीकरण की एक प्रक्रिया शुरू की जा रही है और उसके लिए पैसे खर्च किए जा रहे हैं। जो पैसे कारखाना लगाने पर खर्च करना चाहिए, जो पैसा विश्वविद्यालयों में बेहतर पढ़ाई के लिए खर्च करना चाहिए, रिसर्च इंस्टीट्यूशंस पर जो खर्च करना चाहिए, उसमें कट करके और अनप्रोडक्टिव जो एक्सपेंडिचर है, बल्कि लंपट बनाने का जो पूरा का पूरा उपक्रम इस देश में चल रहा है, आप उस पर खर्च कर रहे हैं। आप हेलीकॉप्टर से फूल वर्षा करा रहे हैं कांवड़ियों पर, वे कांवड़ियाँ जो लोगों को पीट रहे हैं, मार रहे हैं। इस तरह की जो चीज़ें हैं, मुझे लगता है ये भयानक है।
और ये सारी भाषणबाजी उस लाल किले से कर रहे हैं जिसको आप एक प्राइवेट कंपनी के हाथों में सौंप चुके हैं।
सौंप चुके हैं। <laughs>
और आपने एक महत्वपूर्ण मुद्दा उठाया यूनिवर्सिटीज़ का। एजुकेशन के बारे में पूरी स्पीच में कोई मेंशन नहीं है।
लगातार हम देख रहे हैं कि यूनिवर्सिटीज़ में फंड कट्स हो रहे हैं, सीटें नहीं भरी जा रही हैं, एडहॉक पे प्रोफेसर्स अपॉइंट किए जा रहे हैं गेस्ट फैकल्टीज़ की तरह, और परमानेंट वैकेंसीज खाली पड़ी हैं। उसके बारे में आप कोई चर्चा ही नहीं कर रहे हैं। तो एक पूरी तरीके से ये जो बौद्धिक क्षमता है लोगों की, वो कम करने का जो प्रयास है वो इस स्तर पर भी जारी है।
मुझे एक बहुत ही दारुण स्थिति है, बहुत ही भयानक स्थिति है इस देश में शिक्षा के क्षेत्र की, कि मैं जहाँ भी जाता हूँ, हाल के दिनों में मैं लगातार ट्रैवल कर रहा हूँ, यूनिवर्सिटीज़, रिसर्च इंस्टीट्यूशन, माध्यमिक शिक्षा, सबको एक तरह से बर्बाद किया जा रहा है। ऐसा लगता है कि ये एक बड़ी योजना है, कहीं ना कहीं इसके पीछे एक प्रोग्राम है कि कैसे इन चीज़ों को तबाह कर दिया जाए। और जहाँ पर शिक्षा का स्तर बहुत अच्छा था, ऐसे इंस्टीट्यूशंस को सबसे पहले टारगेट किया जा रहा है। आप देखिए, आज भी भारत सरकार के इंडेक्स में जेएनयू श्रेष्ठतम विश्वविद्यालय है, स्तरीय सबसे, लेकिन जेएनयू को सबसे पहला निशाना। Tata institute of social sciences में स्कॉलरशिप खत्म करना, वहाँ के बच्चों में खासकर जो ओबीसी, दलित, आदिवासी क्षेत्र के बच्चे हैं, समाज के बच्चे हैं, उनकी स्कॉलरशिप में भयानक कट हुआ है, उनके फंड में भयानक कटौती हुई है। ठीक इसी तरह से नॉर्थ ईस्ट में, सेंट्रल इंडिया में, वेस्टर्न इंडिया में, ईस्टर्न इंडिया में, जिस क्षेत्र में भी आप जाओ, यहाँ तक कि मध्य प्रदेश, राजस्थान, जहाँ पर ये राज करते हैं, वहाँ के इंस्टीट्यूशंस भी तबाह हो रहे हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि इनको सिर्फ इस बात से मतलब है कि हम शिक्षा को बर्बाद कर दें, अशिक्षा को, कुसंस्कार को, बर्बरता को, असभ्यता को, हमले को, गुंडागर्दी को, तबाही को, इसको केवल हम आगे बढ़ाएं। ऐसी स्थिति मैंने पहले अभी तक नहीं देखी थी आज़ाद भारत में, जब से मैं बड़ा हुआ हूँ।
शायद इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का उनका मतलब ये था कि शिक्षा के क्षेत्र में भी अंबानीज को, प्राइवेट जो कंपनीज हैं बेसिकली, उनको इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस का दर्जा देके, हज़ार करोड़ रुपए का फंड देके, शायद वहाँ पे इस्टेब्लिश होने से पहले ही दे दिया।
पहले ही दे दिया, इस्टेब्लिश होने से पहले ही दे दिया।
तो ये लगातार जो ये प्रक्रिया है, ये जो भाषणबाजी है, जुमलेबाजी है, ये जैसे जैसे 2019 पास आ रहा है, क्योंकि कंक्रीट तो कुछ दिखाने के लिए है नहीं, तो ये बढ़ती ही जा रही है। तो क्या ये जो 2019 तक ये रवैया जारी रहेगा, और अगर रहता है तो इसका जो, इसको जो चुनौती है वो कैसे दी जा सकती है?
मुझे ऐसा लगता है प्रांजल कि 2019 तक ये समझ रहे हैं कि जो प्रक्रिया हमने शुरू की है, इसका भले ही भविष्य में भारत के लिए बहुत भारी नुकसान क्यों ना उठाना पड़े। मैं तो समझता हूं कि जिस पार्टी को रिप्रेजेंट करती है ये सरकार, जो पार्टी इस समय रूल कर रही है और इसके पीछे जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ है, उस पर भी बहुत बड़ा असर पड़ने वाला है। लोग उसको सवाल करेंगे, लोग उसको घेरेंगे कि हमारे देश को आपने तो कहा था उठाएंगे, कहाँ आपने गिरा दिया। लेकिन इनको ये लगता है कि इमीडिएट जो इनको फ़ायदा कि किसी तरह से समाज में एक अजीब तरह की विध्वंस की स्थिति पैदा करो, लोगों में उन्माद पैदा करो और इस उन्माद के जरिए आप राजनीतिक रूप से फ़ायदा उठाओ कम से कम इस चुनाव का, ताकि आप सत्ता में आ जाएं। क्योंकि इनको लगता है कि विपक्ष जो है बिखरावग्रस्त है। राष्ट्रीय स्तर पर विपक्ष के पास पहले अगर देखा जाए अतीत में कुछ एक बार ऐसा रहा है कि जब कभी कोई सरकार आतताई होती है, निरंकुश होती है, तो एक यूनाइटेड फोरम उभरता है, फ्रंट उभरता है। वैसी स्थिति आज नहीं है। तो इनको लगता है कि हम इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। लेकिन मैं थोड़ा इससे उलट सोच रहा हूँ, क्योंकि मैंने कहा, जैसे आपको पहले भी कहा कि इन दिनों मैं काफ़ी ट्रैवल कर रहा हूँ। मैं जहाँ भी जाता हूँ, विपक्ष या दूसरी जो सियासत सियासी पार्टियां हैं, भले ही बड़े विकल्प की तौर पे अपने को पेश नहीं कर रही हैं, लेकिन अवाम, जनता स्वयं एक विकल्प तलाश रही है और जनता एक तरह से प्लेटफॉर्म तैयार कर रही है कि हम हरगिज इस चीज़ को हम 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 नहीं होने देंगे और हम कहीं ना कहीं हम ऐसा करेंगे जिससे कि एक कमोबेश बेहतर विकल्प उभर कर सामने आवे। तो जनता ही अपने आप मुझे लगता है खड़ा कर देगी विकल्प, भले ही सियासी पार्टियां विकल्प बनाने की कोशिश ना करें। ये एक प्रक्रिया साफ साफ इस देश में दिखाई दे रही है, क्योंकि लोगों को लगता है कि इस सरकार की प्रायोरिटीज़ जो हैं, जो प्राथमिकताएं हैं, वो बिल्कुल भटकी हुई हैं और ये भारत को आगे ले जाने के बजाय भारत को पीछे ले जाने वाली प्राथमिकताएं हैं।
शुक्रिया उर्मिलेश, समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगले हफ्ते एक नए मुद्दे के साथ हम फिर आपके साथ जुड़ेंगे। धन्यवाद। NewsClick देखने के लिए शुक्रिया।